यह हैं मम्ता, मम्ता ने घर पर प्रसफ करवाने का चुनाफ किया और इसी कारण अपने बच्चे को खो दिया नमस्ते मम्ता बेहन, कैसी हो, बहुत दिनों बात दिखी, नमस्ते, अब तो बहतर हूँ, लेकिन घर पर प्रसफ कराने के नेने से अपने बच्चे को खोने का गम अभी भी है ओ, ये क्या कह रही हूँ, तुम अपना ध्यान रखो और कुछ समय तक घर पर आराम करो नहीं दिदी, अब मैं घर पर एक पल भी अराम नहीं कर सकती, मैं जानती हूँ, हमारे समुदाएं में बहुत सी महिलाएं घर पर ही प्रसफ कराती आई हैं, और आगे भी यही करेंगी पर मैं नहीं जाती, जैसा मेरे साथ हुआ, वैसा किसी और के साथ भी हो इसलिए अब मैं प्रण लेती हूँ, कि मैं समय पर सभी गर्बवती महिलाओं को जानकारी दे कर जागरुप करूँगी, जिससे गाउं की सभी महिलाएं एक सुरक्षित प्रसफ का अनुभव कर सकें अरे मम्ता, आज तुम यहां कैसे? मैंने प्रण लिया है, मैं गाउं की सभी गर्बवती महिलाओं को गर्बवस्ता के दोरान सभी मैध्वपुन बातों की जानकारी दूँगी, इसलिए आज मैं यहां सबसे बात करने आई हूँ अरे वह, यह तो तुमने बहुत अच्छा सोचा, चलो सुमन की घर्बवस्ता के दोरान माता और होने वाले बच्चे का ध्यान रखना चाहिए जैसे की समय पर ANC जान्च कराना, खान पान का ध्यान रखना, दवाई समय पढ़ लेना, अस्पिताल में ही प्रसफ करवाना, वह प्रसफ के बाद बच्चे का समय पर ठीका करण करवाना ममता दीदी, अच्छा हुआ, जो आपने हमें समय पर सब महत्व पून जान करी दी, मैं समय पर जांच कराऊंगी और प्रसफ भी अस्पिताल में ही कराऊंगी अरी वा, ममता तो बहुत अच्छा काम कर रही है ममता, जिस प्रकार से तुम गाउं की गर्बवती महिलाओं को जागरुक कर, बच्चों का अस्पिताल में पैदा होना सुनिश्चित कर रही हो इससे हमारे गाउं में जच्चा बच्चा दौनों ही स्वस रहने लगे है क्यों ना तुम गाउं में आशा के पद के फॉर्म भरो इसके लिए ट्रेनिंग भी दी जाएगी इससे ना केवल तुम्हारा सशक्ती करन होगा लेकिन तुम दूसरों को भी सशक्त कर सकोगी जी एन्म दीदी, मैं ज़रूर ये काम करना चाहूंगी यह है मम्ता, मम्ता ने घर पर प्रसफ करवाने का चुनाफ किया और इसी कारण अपने बच्चे को खो दिया नमस्ते मम्ता बेहन, कैसी हो? बहुत दिनों बात दिखी नमस्ते, अब तो बहतर हूँ लेकिन घर पर प्रसफ कराने के इन्डिने से अपने बच्चे को खोने का गम अभी भी है ओ, ये क्या कह रही हूँ? तुम अपना ध्यान रखो और कुछ जमें तक घर पर आराम करो नहीं दीदी, अब मैं घर पर एक पल भी आराम नहीं कर सकती मैं जानती हूँ, हमारे समुदाइं में बहुत सी महिलाएं घर पर ही प्रसफ कराती आई हैं और आगे भी यही करेंगी पर मैं नहीं चाहती, जैसा मेरे साथ हुआ, वैसा किसी और के साथ भी हो इसलिए अब मैं प्रण लेती हूँ, कि मैं समय पर सभी गर्बवती महिलाओं को जानकारी देकर जागरुप करूँगी जिससे गाउं की सभी महिलाएं एक सुरक्षित प्रसफ का अनुभव कर सकें अरे मम्ता, आज तुम यहां कैसे? मैंने प्रण लिया है, मैं गाउं की सभी गर्बवती महिलाओं को गर्बवस्ता के दोरान सभी मैध्वपुन बातों की जानकारी दूंगी इसलिए आज मैं यहां सबसे बात करने आई हूँ अरे वह, यह तो तुमने बहुत अच्छा सोचा, चलो सुमन की घर्बवस्ता के दोरान माता और होने वाले बच्चे का ध्यान रखना चाहिए जैसे की समय पर ANC जाँच कराना, खान पान का ध्यान रखना, दवाई समय पढ़ लेना, अस्पिताल में ही प्रसफ करवाना, वह प्रसफ के बाद बच्चे का समय पर ठीका करन करवाना ममता दीदी, अच्छा हुआ, जो आपने हमें समय पर सब महत्वपून जान करी दी, मैं समय पर जाँच कराऊंगी और प्रसफ भी अस्पिताल में ही कराऊंगी अरी वा, ममता तो बहुत अच्छा काम कर रही है ममता, जिस प्रकार से तुम गाउं की गर्बवती महिलाओं को जागरुक कर, बच्चों का अस्पिताल में पैदा होना सुनिश्चित कर रही हो इससे हमारे गाउं में जच्छा बच्चा दौनों ही स्वस रहने लगे है क्यों न तुम गाउं में आशा के पद के फॉर्म भरो इसके लिए ट्रेनिंग भी दी जाएगी इससे ना केवल तुम्हारा सशक्ती करन होगा लेकिन तुम दूसरों को भी सशक्त कर सकोगी जी एन्म डीडी मैं ज़रूर ये काम करना चाहूंगी